नमस्कार दोस्तों, आज आपके लिए लेकर आए हैं जापानी लड़कियों की खूबसूरती का राज। जापान की लड़कियाँ खूबसूरत क्यों होती है, उसके पीछे क्या राज है, इसके बारे में आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों, यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। पूरे वर्ल्ड में जापान की लड़कियाँ खूबसूरत मानी जाती हैं। हेल्दी डाइट, उसके पीछे क्या राज है मैं बताने वाला हूँ। जापानी लड़कियों की खूबसूरती का सबसे बड़ा राज है उनका खान पान। वही अपनी डाइट में फल, हरी सब्जी और मछली लेती हैं, जिससे त्वचा को सभी ज़रूरत तत्व मिल जाते हैं। इसके अलावा उनकी डाइट में एंटीऑक्सीडेंट, विटामिन ई और ओमेगा थ्री से भरपूर फूड शामिल होते हैं। खाना बनाने का खास तरीका। खाना बनाने की तकनीक भी जापानी महिलाओं का खूबसूरत का खास कारण है। वह कम तेल और स्टीम में खाना पकाते हैं, जिससे उनमें मौजूद न्यूट्रिशंस बरकरार रहते हैं। इससे बॉडी के साथ साथ स्किन को भी पूरी तरह से पोषक तत्व मिलते हैं। इसके अलावा खाने में मसालों का सावधानी भी उनके चेहरे की खूबसूरती बढ़ाती है। नेचुरल ऑयल, स्किन को मॉइस्चराइज कर रखने के लिए वह एक खास स्किन का नेचुरल ऑयल यूज करती हैं। साथ ही वह रोज़ाना एसेंशियल ऑयल जैसे कि चंदन का तेल और लेवेंडर ऑयल अपनी बॉडी में लगाती हैं। लोशन मास्क, ग्लोइंग और बेदाग स्किन के लिए वह एक लोशन मास्क नाम का टोनर भी लगाती हैं। इससे त्वचा में कसावट आती है और वह एंटी एजिंग की समस्याओं से भी बची रहती हैं। इसके लिए थोड़ी कॉटन को टोनर में भिगोकर चेहरे का चेहरे पर कम से कम 10 मिनट तक लगाएं। इसके रोज़ाना इस्तेमाल से आपके चेहरे में ग्लो आएगा। शीट मास्क, यह एक पुराना आविष्कार है जो जापानी लोगों की सुंदरता को बनाए रखने में मदद करता है। इस शीट मास्क को पानी में भिगोकर त्वचा पर लगाया जाता है, जिससे त्वचा मॉइस्चराइजर एवं सुंदर बनी रहती है। ग्रीन टी, जापानी महिलाएं ग्रीन टी पीती हैं, जिसमें उच्च मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं। ये मेटाबॉलिज्म की गति बढ़ाते हैं, जिससे वजन कम होने के साथ स्किन भी ग्लो करती है। इतना ही नहीं, वह ग्रीन टी बैग्स फेंकने की बजाय उसे चेहरे पर अप्लाई करती हैं। यह पोर्स कम करता है और स्किन ग्लो करता है। चावल का पानी, यहाँ की महिलाएं चेहरे धोने के लिए चावल का पानी यूज करती हैं। चावल को 20 से 30 मिनट के लिए पानी में रखें और उसके बाद उस पानी को एक बोतल में भर लें। इस बोतल को फ्रिज में रखकर रोज़ाना चेहरा धो सकते हैं। चावल के पानी में कई विटामिन और मिनरल्स हैं जो स्किन के लिए बहुत अच्छा है। फेस मसाज, स्किन प्रॉब्लम्स को दूर रखने और ग्लोइंग बनाने के लिए वह चेहरे के अच्छे तरह मालिश करती हैं। इससे त्वचा में ब्लड फ्लो बढ़ता है, जिससे वो नर्म और लचीली होती हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में आपको हम बताए हैं जापानी लड़कियों की खूबसूरती का राज। यदि आपको जानकारी अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। थैंक यू दोस्तों, राधे राधे दोस्तों।